हेलो फ्रेंड्स, Mittal Ki rasoi में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपके साथ में Bundi banane ka बहुत ही आसान सा तरीका शेयर करूंगी। तो बनाएंगे एकदम चटपटी सी Bundi जिसे आप छः महीने तक स्टोर करके रख सकते हैं और इसे बनाना बहुत ही आसान है। दस मिनट में जो है ये आपकी Bundi बनके रेडी हो जाती हैं, बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता है और बहुत ही आसान गोल गोल जो है मोती की तरह खिले खिले जो है एकदम क्रिस्पी Bundi बनाकर तैयार करेंगे। ये Bundi बच्चे हो या बड़े सभी को बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी। एक बार अगर आप इस तरह से बनाएंगे तो इस चटपटी सी Bundi को बनाने के लिए मैंने यहाँ पर बाउल ले लिया है। इसके अंदर डाल रहे हैं एक कप बेसन। बेसन को मैंने यहाँ पर फुल भर के ले लिया है। और फ्रेंड जब भी आप बेसन लें तो जो है बेसन हमारा जो है बारीक होना चाहिए। मोटा वाला बेसन जो है Bundi के अंदर बिल्कुल भी काम नहीं आएगा। तो जब भी बेसन ले फाइन बेसन हमें लेना है। तो अभी हम इसका जो है एक घोल बनाकर तैयार करेंगे। तो उसी कप से जो है मैंने एक कप पानी ले लिया है। अगर आपके पास में इस तरह का कप नहीं है मेजरमेंट के लिए तो आप कोई भी कटोरी भी सेट कर सकते हैं। एक कटोरी बेसन लेना है और उसी कटोरी से जो है आपको पानी भी लेना है। ध्यान रहे फ्रेंड्स, बेसन मैंने यहाँ पर फुल भर कर लिया था, थोड़ा सा दबा कर लीजिए। उसके बाद में थोड़ा थोड़ा पानी डालते जाइए और इस तरह से जो है आपको बैटर बनाना है। बेसन आप ध्यान रहे फ्रेंड्स, आपका छाना हुआ बेसन होना चाहिए, गुठलियाँ वगैरह बिल्कुल भी नहीं रहे। तो बेसन मेरा जो बेसन है पहले से छाना हुआ था। तो बेसन का घोल बनाते समय हमें ज़्यादा पानी नहीं डालना है एक साथ में, वरना हमारा बैटर जो है वो पतला हो जाएगा। तो आप देख रहे हैं वीडियो में कि मैं थोड़ा थोड़ा सा पानी डालते जा रही हूँ और इसका जो है बैटर बनाते जा रही हूँ। तो इसको जो है मैं चार से पाँच मिनट तक अच्छे से जो है फेंट लूँगी ताकि हमारा बैटर जो है एकदम फ्लफ़ी हो जाएगा और हल्का हो जाएगा। और आप कलर भी देख सकते हैं, जैसे जैसे मैं फेंट रही हूँ इसका कलर जो है लाइट होता जा रहा है। तो देखिए थोड़ा थोड़ा जैसे मुझे लग रहा है उसी तरह से जो है मैं पानी डालते जा रही हूँ। एक कप बेसन में कितना पानी लगेगा अभी मैं आपको दिखा दूँगी लास्ट में। तो ये थोड़ा सा बैटर की क्वांटिटी के ऊपर भी डिपेंड करता है फ्रेंड्स कि बेसन हमारा कैसी क्वालिटी का है। तो ये देखिए अच्छे से जो है मैंने इसको फेंट लिया है। अभी हम इसको रेस्ट पर रखेंगे। तो बस आप देख सकते हैं रिबन की तरह जो है हमारा बैटर गिरा है। इसी तरह का हमारा बैटर होना चाहिए। तो एक कप में से देखिए करीब पौना कप से थोड़ा सा ज़्यादा जो है हमारा पानी यहाँ पर यूज हुआ है और बाकी का पानी बच गया है। तो ढक्कन लगाकर फ्रेंड्स हम इसको 10 मिनट के लिए रेस्ट पर रखेंगे। अगर आप रेस्ट पर नहीं रखना चाहते हैं, टाइम नहीं है, तो थोड़ी देर इसको और फेंट लीजिए। तो देखिए 10 मिनट हो चुके हैं और आप देख सकते हैं बैटर के ऊपर जो हल्के हल्के से बबल्स जो है आ रहे हैं। तो बस बैटर हमारा जो है परफेक्ट रेडी हो चुका है। एक बार जो है एक मिनट के लिए मैं इसको अच्छे से और फेंट लूँगी। अभी हम दूसरी तरफ जो है तेल गरम करने के लिए मैंने कढ़ाई में रख दिया है। तेल हमारा फ्रेंड्स यहाँ पर जो है अच्छा गर्म होना चाहिए, तभी हमारी Bundi अच्छी बनेगी। तो ये देखिए फ्रेंड यहाँ पर मैंने ले लिया है इस तरह का झारा। ये सिंपल सा नॉर्मल झारा है फ्रेंड, जो सभी के घर में जो है अवेलेबल होता है, आसानी से मिल जाता है।
तेल हमारा यहाँ पर गर्म हो चुका है और थोड़ा थोड़ा बैटर देखिए इस तरह से जो है छलनी में डालते जाएंगे। और बूंदी आप देख सकते हैं गोल गोल बूंदी जो है मोती की तरह नीचे जो है आराम से गिरती जा रही हैं। बिल्कुल भी जल्दबाजी नहीं करनी है फ्रेंड्स, आपको आराम से जो है आपको यहाँ पर बूंदी निकालनी है और एक बार में जितनी आए उतनी ही निकाले, एक्स्ट्रा ज़्यादा भरने की ज़रूरत नहीं है। तो देखिए अभी हम इसको जो है आराम से इसको पकने देंगे। यहाँ पर मेरी गैस की फ्लेम जो है मैंने यहाँ पर मीडियम कर दिया है। तो अभी देखिए मैं इसको चला दूँगी। इसको पकने में एक से दो मिनट का भी टाइम नहीं लगता है। इतनी जल्दी जो है झटपट ये हमारी बूंदी बन के रेडी हो जाती हैं। और आप देख सकते हैं एक एक बूंदी जो है हमारी गोल बनी है, एकदम मोती की तरह जो है दाना जो है इसका निकल के आया है बिना जारे के। आप देख सकते हैं बूंदी कितनी परफेक्ट निकली है। तो देखिए अभी बूंदी हमारी ये तैयार हो चुकी है। इसको हम निकालेंगे बाहर। ठंडी होने के बाद ये फ्रेंड ऑटोमेटिक जो है क्रिस्पी हो जाती हैं। अभी हल्की सी सॉफ्ट है लेकिन ये जो है बाद में क्रिस्पी हो जाएगी। फिर से देखिए मैंने जारे को यहाँ पर अच्छे से वॉश कर लिया है। जितनी बार आप बूंदी निकाले जारा आपका जो है अच्छे से क्लीन होना चाहिए, तभी आपकी बूंदी जो है यहाँ पर अच्छी बनेगी। मैं आपको तीन से चार बार जो है यहाँ पर दिखा दूँगी कि किस तरह से आपको जो है बनाना है। तो आप देख सकते हैं दूसरी बार भी जो है वही बैटर है फ्रेंड्स, फिर भी बूंदी हमारी कितनी जो है गोल गोल निकल रही है। और बिल्कुल भी मैं यहाँ पर ज़्यादा नहीं डाल रही हूँ, एक बार में जितनी आ रही हैं मैं उतनी ही डाल रही हूँ। और झटपट जो है फ्रेंड्स ये बूंदी बन के रेडी हो जाती हैं। बस थोड़ा सा झारे को आप जो है तेल के थोड़ा सा ऊपर रखेंगे तो आपकी बूंदी जो है आराम से इसके ऊपर गोल गोल निकलती जाएगी। ये आप देख सकते हैं वीडियो में मैं कितना ऊपर रख रही हूँ ज़रा उतना ही आपको जो है यहाँ पर भी रखना है। अगर फ्रेंड्स आपकी बूंदी यहाँ पर चपटी आ रही हैं तो आप समझ लीजिए कि आपका जो बैटर है वो थोड़ा सा पतला है, तो उसको थोड़ा सा आपको थिक करना पड़ेगा। अगर आपकी बूंदी जो है लंबी आ रही है तो आप समझ लीजिए आपका बैटर जो है थोड़ा सा गाढ़ा है, तो आप उसको थोड़ा सा पतला करना पड़ेगा। बस इसी तरह से जो है आप बनाएंगे तो आपकी बूंदी भी जो है एकदम परफेक्ट बनेगी। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स सारी बूंदी जो है मैंने इसी तरह से निकाल के तैयार कर ली है और आप देख सकते हैं कितनी गोल गोल जो है हमारी बूंदी निकल कर आई है। तो यहाँ पर देखिए हमारा ऑयल गर्म है और इसी गर्म ऑयल में जो है मैं मूंगफली को डाल दूँगी। तो यहाँ पर मैंने एक कटोरी मूंगफली का यूज़ किया है। आप अपनी पसंद के अनुसार इसकी क्वांटिटी बढ़ा या घटा सकते हैं। तो देखिए मूंगफली को फ्रेंड्स हमें जो है बिल्कुल लो फ्लेम पर रोस्ट करना है, क्योंकि इसको पकने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। झटपट जो ये बन के रेडी हो जाती हैं। अगर आप इसको हाई फ्लेम पर फ्राई करेंगे तो ये बहुत ही जल्दी जो है जल जाएगी, इसका स्वाद जो है बहुत ही बेकार लगेगा। तो देखिए लो फ्लेम पर इसको भूनने में जो है एक से दो मिनट का समय लगता है। तो अभी आप देख सकते हैं मूंगफली जो है हमारी फटनी स्टार्ट हो चुकी है। बस इसी तरह से जो है इसको लगातार चलाते हुए भुनेंगे ताकि अच्छी तरह से चारों तरफ से मूंगफली जो है हमारी अच्छे से कुक हो सके।
तो अभी देखिए हल्का हल्का सा जो है मूंगफली का कलर चेंज होने लगा है। तो अभी हम यहाँ पर थोड़ी देर इसको और पकाएंगे, उससे ज़्यादा जो है हमें इसको पकाने की ज़रूरत नहीं है। तो अभी देखिए मूंगफली का जो कलर है काफ़ी चेंज हो गया है। तो अभी हम इसको बाहर निकाल लेंगे, इससे ज़्यादा जो है हम इसको कुक नहीं करेंगे। ये देखिए मैंने मूंगफली को बाहर निकाल लिया है। अभी इसी ऑयल में फ्रेंड ऑयल जो है हमारा हल्का सा गर्म है, इसी के अंदर जो है हम कुछ कड़ी के पत्ते डाल देंगे और इसको जो है यहाँ पर फ्राई कर लेंगे। इनको ज़्यादा फ्राई करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि ये ठंडे होने के बाद जो है क्रिस्पी हो जाते हैं। तो हल्का सा इनको जो है फ्राई करेंगे। तो ये देखिए अच्छी सी जो इसके अंदर से हल्की हल्की सी खुशबू आने लगी है। एक दो बार इसको पलट लेंगे ताकि चारों तरफ से अच्छे से पक जाए। तो देखिए ये अच्छे से जो है कुक हो चुके हैं। अभी आपको लग रहा होगा लेकिन ठंडे होने के बाद जो है बहुत ही क्रिस्पी बन जाते हैं ये कड़ी के पत्ते। तो अभी मैं इसको निकाल लूँगी बाहर। तो इसको भी मैंने यहाँ पर बाहर निकाल लिया है और एक बाउल में जो है मैंने यहाँ पर बाहर निकाल लिया है बूंदी। और देखिए कड़ी के पत्ते अच्छे से ठंडे हो चुके हैं और ये देखिए इनका चूरा जो है आराम से होता जा रहा है। तो सारे कड़ी के पत्ते को मैं यहाँ पर अच्छे से चूरा कर लूँगी और इसी बूंदी के अंदर जो है अच्छे से कर दूँगी मिक्स। ये डालना ऑप्शनल है फ्रेंड, इससे जो है बूंदी का बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आता है। तो अभी हम बूंदी के लिए मसाला बनाएंगे क्योंकि हम इसको जो है चटपटी सी बूंदी बना रहे हैं। तो आधा छोटा चम्मच मैंने यहाँ पर ले लिया है सादा नमक, एक चम्मच मैं यहाँ पर ले रही हूँ अमचूर का पाउडर। अगर आप अमचूर का पाउडर नहीं है तो इसकी जगह पर चाट मसाला भी ले सकते हैं। आधा छोटा चम्मच मैं यहाँ पर भुना जीरा और पुदीने का पाउडर ले रही हूँ। अगर आप पुदीने का पाउडर स्किप करना चाहते हैं तो स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन इससे जो है बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा। और यहाँ पर मैं ले रही हूँ आधा छोटा चम्मच से थोड़ी सी ज़्यादा एकदम तीखी वाली हरे लाल मिर्ची है फ्रेंड्स ये। इससे जो है बहुत ही अच्छा जो है टेस्ट आएगा। और आधा छोटा छोटा चम्मच जो है मैं यहाँ पर ले रही हूँ काला नमक। आप चाहे तो कश्मीरी लाल मिर्ची भी डाल सकते हैं, लेकिन मैं आज इसको जो है एकदम तीखा और चटपटा बनाऊंगी। तो इन सारे मसालों को जो है बूंदी के ऊपर डाल देंगे और अच्छे से इनको मिक्स कर देंगे। तो लीजिए फ्रेंड, इस तरह से जो है आप बूंदी बना करके छः महीने तक जो है इसको स्टोर कर सकते हैं। ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होंगे। एक बार जो है आप इसे बना के ज़रूर देखिए, सभी को जो है बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा अगर आप इस तरह से बूंदी बनाएंगे। ये बूंदी फ्रेंड बहुत ज़्यादा टेस्ट लगती है खाने में। तो देखिए एक बार मैंने इसको पूरा अच्छे से मिक्स कर दिया है। तो ये बूंदी को फ्रेंड्स आप जो है दही छाछ मट्ठे में भी डाल सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा फ्लेवर अच्छा आता है और बहुत ही ज़्यादा जो है छाछ आपकी टेस्ट बनेगी। लेकिन मैं अभी इसके अंदर डालने वाली हूँ मूँगफली जो हमने जो है भून के अच्छे से रखी थी। इसको भी डालने के बाद जो है अच्छे से मिक्स करेंगे तो ये हमारी जो है बूंदी वाली नमकीन बन के रेडी हो जाएगी। इसके अंदर आप और कुछ मिक्स करना चाहते हैं तो भी आप मिक्स कर सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पर फ़िलहाल कुछ भी नहीं डाल रही हूँ। ये जो है हमारी मसाला बूंदी जो है बन के रेडी हो चुकी हैं। एकदम क्रिस्पी बूंदी है फ्रेंड। इसे आप जो है किसी भी डिब्बे में डालकर एयर टाइट डिब्बे में रख दीजिए, बिल्कुल भी जो है छः महीने तक ये बाहर रखेंगे तो भी ख़राब नहीं होगी।
लेकिन मैं तो ये कहूँगी फ्रेंड कि आप एक बार बनाइए, एक ही दिन में जो है आपकी ये बूंदी सभी चट कर जाएंगे। इतनी जो है स्वाद में टेस्ट बूंदी बनी है। तो फ्रेंड वीडियो अगर आपको थोड़ा सा भी अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर करना बिल्कुल नहीं भूले। चैनल पर न्यू हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें, बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरे आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे। अगर आप हमें फेसबुक पर देख रहे हैं तो मेरे पेज को फॉलो करना बिल्कुल।